हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। ये सुन के या पढ़ के बहुत अजीब लग सकता है कि किसी देश जिसकी जनसंख्या लगभग 90 से लेकर 95% Muslim रिलीजन को फॉलो करते हैं, उस देश में hijab के ऊपर कंप्लीट तरीके से बैन लगा दिया गया। ना कि सिर्फ hijab के ऊपर बैन लगाया गया बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बैन लगा दिया गया। मैं बात कर रहा हूँ tajikistan Govt के बारे में, जहाँ पे रिसेंटली एक लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया जहाँ पे इन सभी चीज़ों के ऊपर बैन लगा दिया गया। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम सिलसिलेवार तरीके से समझते हैं। क्योंकि ये पूरा मामला कहीं ना कहीं कल्चर और कपड़ों से संबंधित है, तो कुछ बातों का हमें ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो मैं ये मान के चलता हूँ कि हमारे बीच में जितने लोग जो इतिहास के कल्चरल पार्ट को पढ़ते हैं और समझते हैं, उनको एक बात तो डेफिनेटली मालूम होगा कि किसी भी देश या किसी भी एरिया का जो कल्चर होता है वो हर वक्त बदलता रहता है। कहने का मतलब है कि जितने लोगों के बीच में इंटरेक्शन होता है उतना ही ज़्यादा आपका जो कल्चर होता है उसमें परिवर्तन होता है, और यही यूनिवर्सल ट्रूथ है। लेकिन कितनी बार क्या होता है कि हम अपने आप को एक खूंटे से बांध लेते हैं जहां पे हम ये मानने को तैयार नहीं होते हैं कि जो हमारा कल्चर है वो कहीं ना कहीं समय के साथ उसमें चेंजेस हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, जो चीज़ आज के 100 साल पहले अवेलेबल था वो आज अवेलेबल नहीं है। तो जैसे ही कोई चीज़ हमारे सिस्टम का या सोसाइटी का हिस्सा नहीं होता है तो वो चीज़ ऑटोमेटिकली हमारे कल्चर से भी बाहर निकल जाता है। और जहां तक बात किया जाए tajikistan के बारे में, यानी कि 1991 से पहले ये यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था और tajikistan के ऊपर और इसके कल्चर के ऊपर बहुत बड़ा जो प्रभाव है वो पर्शियन कल्चर का पड़ा है। सो, फिलहाल tajikistan के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है इमोमाली रहमान और ये 1994 से लेकर 2024 तक हैं और करेंटली यही प्रेसिडेंट भी हैं। और साथ में उस पूरे आसपास के रीजन में longest serving head of state भी इमोमाली रहमान है। साथ में इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये सेकुलर विचारधारा के हैं और ये चाहते हैं कि किसी भी तरीके से गवर्नेंस में रिलीजन का इंटरफेयर ना हो। और जहां तक बात किया गया रिलीजियस क्लोथिंग का या hijab के बारे में, तो लगभग एक साल से भी ऊपर हो गया है जहां पे ऑलमोस्ट किसी को भी hijab या कोई भी ऐसा कपड़े जिससे कि आपका रिलीजियस आइडेंटिटी मालूम पड़े उसको कंप्लीट तरीके से बैन कर दिया जाता है। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा एक मेजर चेंज आता है या यूं कह ले कि जिसको नियम बनाने की तरफ सरकार के द्वारा कदम बढ़ाया जाता है, वो होता है मई 8 को, जब tajikistan के लोअर हाउस में एक बिल को पास किया जाता है जिसको कि 19 जून को अपर हाउस में अप्रूव कर दिया जाता है, जिसके तहत जो चीज कल तक अनऑफिशियल था वो ऑफिशियल हो गया और साथ में इसे एक लॉ पे भी ढाल दिया गया। कहने का मतलब है कि अगर कोई भी इस लॉ को ब्रेक करेगा तो उसके ऊपर फिर पेनल्टी इंपोज किया जाएगा। जैसा कि मोर और लेस सभी देश में बहुत सारे नियम होते हैं, वैसे ही tajikistan में भी एक नियम है जिसका नाम है on regulation of holidays and ceremonies. तो कहने का मतलब है कि इस नियम के तहत किसी भी तरीके से वैसे कपड़े जो tajikistan के कल्चर का हिस्सा नहीं है उसको कंप्लीट तरीके से बैन कर दिया गया। और जहां तक बात किया जाए hijab के बारे में या कोई भी ऐसा कपड़े के बारे में जिससे कहीं ना कहीं एक रिलीजियस आइडेंटिटी महसूस होता है, उसके बारे में ये कहा जाता है कि ये सारे जो कपड़े हैं वो tajikistan के नेटिव नहीं है, यानी कि वहां के कल्चर का हिस्सा नहीं है, और ये सारे जो कपड़े हैं या ये सारे जो ट्रेंड है वो कहीं ना कहीं बाहर से आए हुए हैं। तो प्रेसिडेंट का ये कहना है कि हमें अपने देश का जो कल्चर है उसे प्रमोट करना चाहिए और किसी भी तरीके से पब्लिकली अपने रिलीजियस आइडेंटिटी को प्रमोट करने से हमें बचना भी चाहिए। जैसा कि नॉर्मली भारत में भी होता है कि जब ईद सेलिब्रेट किया जाता है तो बच्चों को गिफ्ट दिया जाता है, तो इन सभी नियम के ऊपर tajikistan में कंप्लीट तरीके से बैन लगा दिया गया है। अब ये सारे चीज पढ़ के बहुत ही अजीब लगता है, क्योंकि जब आप किसी भी चीज को कंप्लीट तरीके से बैन लगाते हैं तो कितनी बार क्या होता है कि वो चीज काफी मिसफायर हो जाता है। आप अपने कल्चर को प्रमोट करना चाहते हैं, ये एक अलग रियलिटी होता है, लेकिन जब आप चीजों को पार्लियामेंट के थ्रू एक लॉ में कन्वर्ट करते हैं, फिर उस लॉ को आप किसी भी तरीके से जब पनिशेबल बनाते हैं तो चांसेस काफी हाई हो जाते हैं कि वहां के जो लोग हैं वो उस नियम को एडजस्ट या उस नियम के साथ वो एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। अब ये समय बताएगा कि किस तरीके से tajikistan के लोग इस नियम को अडॉप्ट करते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए तो साल 2018 में एक बुक पब्लिश किया जाता है जिस बुक का नाम रहता है how to dress, जिसके तहत रिकमेंडेशंस कुछ जारी किए जाते हैं और इसी बुक के तहत कोई भी आदमी अगर बियर्ड रखता है या वुमेन hijab पहनती है तो उनके hijab को फोर्सफुली हटा दिया जाता है और जो बियर्ड है उसे काट दिया जाता है। और वहीं पे साल 2017 में सेल फोन के ऊपर मैसेजेस भेजने शुरू हुए थे, जहां पे ये बताया जा रहा था कि जो tajikistan का कल्चरल ड्रेस है या जो वहां के नेटिव ड्रेस है उसको फॉलो किया जाए और किसी भी तरीके से जो वेस्टर्न कल्चर है या कोई भी ऐसा कल्चर है जो tajikistan का नेटिव नहीं है उसको आप फॉलो नहीं करेंगे। मोस्टली यही देखा जाता है कि जो hijab होता है वो ब्लैक कलर का होता है, तो लगभग tajikistan के कैपिटल सिटी में ब्लैक कपड़ा को बेचने पे कंप्लीट तरीके से बैन लगा दिया गया था। तो ये कहीं ना कहीं बता रहा कि सरकार बहुत ही ब्रूटल तरीके से इन सब चीजों को सप्रेस कर रहे हैं। और इन सब चीजों के पीछे जो सरकार का एक बहुत ही बड़ा तर्क है वो ये है कि वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके से जो स्टेट के अफेयर्स रहे उसमें रिलीजन का एसोसिएशन ना रहे। अगर आप इस चीज को देखेंगे तो ये चीज बहुत हद तक सही भी है कि अगर कोई भी सरकार किसी भी तरीके से अगर रिलीजन को प्रमोट करते हैं तो उस देश का जो माइनॉरिटी होता है वो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करता है। और साथ में किसी भी देश के तरक्की के लिए ये बेहद जरूरी होता है कि सरकार उस देश में जो रिलीजन है उसमें दखलंदाजी ना दे और वो कोशिश करे कि किसी भी तरीके से जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है या अदर देन रिलीजियस डेवलपमेंट है उसके ऊपर फोकस करे। वहीं पे अगर बात किया जाए साल 2000 से ही hijab को बैन कर दिया गया है। साथ में साल 2011 में एक नियम लाया जाता है जहां पे कोई भी ऐसा आदमी जिसका एज 18 साल से कम है उसे फ्राइडे के जो प्रेयर्स है उसमें पार्टिसिपेशन कम करने से कंप्लीट तरीके से रोका गया। और साथ में वैसे सभी लोगों को हज हज पे जाने के लिए रोका गया जिनका एज 35 से कम है। तो कहने का मतलब है कि इस तरीके का जो नियम कानून है वो tajikistan की गवर्नमेंट समय दर समय इंट्रोड्यूस करते हुए आए हैं। वहीं पे जैसा कि हर देश में अलग अलग विचारधारा के लोग होते हैं, तो tajikistan में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने सरकार के विचार से ठीक विपरीत विचार रखते हैं, जहां पे उनका ये मानना है कि प्रेसिडेंट के द्वारा जो काम किया जा रहा है कहीं ना कहीं उनके नर्वसनेस को शो किया जा रहा, ये सारे जो स्टेप्स लिए जा रही है अपने नर्वसनेस को छुपाने के लिए लिए जा रहे हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.